देश में जिस तरफ भी जाएं बेरोजगारों की एक बड़ी भीड़ है और जिनके भी rojgar हैं सरकार उनके rojgar भी छीनने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। इसी तरह से अगर हम देखें तो शिक्षा मित्र जो बहुत मजबूती के साथ आंदोलन कर रहे हैं, जो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, जो शिक्षा का एक बड़ा महत्वपूर्ण अंग है और इस देश में पहले ही जहां शिक्षकों की बहुत कमी है वहां शिक्षा मित्रों को इस शिक्षा की व्यवस्था में लगा के शिक्षा व्यवस्था को चलाने की बात थी, आज उन्हीं शिक्षा मित्रों को सड़क पर लाके खड़ा कर दिया है। इन्हीं शिक्षा मित्रों से इनका हक देने का वादा किया था योगी सरकार ने, मोदी सरकार ने, भाजपा सरकार ने, लेकिन इसी भाजपा और योगी सरकार ने उसको डंडे के दम पर कहा कि सिर्फ दस हजार लेना है तो ले लो, इसके अलावा हम देंगे नहीं। कहीं भी उनकी कोई बात सुनने को तैयार नहीं है। उत्तर प्रदेश में लगभग एक लाख बहत्तर हजार शिक्षा मित्र हैं और शिक्षा व्यवस्था में इनका बड़ा महत्वपूर्ण योगदान है। और rojgar के हिसाब से भी अगर देखा जाए तो इतने लोगों को अगर rojgar सरकार दे पा रही है, उनको उनका हक दे, तो इससे बढ़िया कोई बात हो नहीं सकती। और उनकी मांग क्या है? सिर्फ इतनी तो मांग है कि उन्हें सहायक अध्यापक का दर्जा दिया जाए। इसमें दिक्कत क्या है सरकार को? और सहायक अध्यापक के हिसाब से उनका जो वेतन बनता है वो वेतन दिया जाए। सरकार क्या यह भी नहीं दे सकती? अगर आप शिक्षा व्यवस्था को मजबूत करना चाहते हैं, देश में अच्छी शिक्षा की व्यवस्था करना चाहते हैं, तो अच्छे शिक्षक तो चाहिए आपको। और शिक्षक, शिक्षा मित्र के माध्यम से जब आपके पास में शिक्षक उपलब्ध हैं तो उन्हें उनका हक देने में क्या दिक्कत है? बार बार उन्हें सड़क पर आना पड़ता है। पिछले दिनों भी उन्होंने कई दिन तक लगातार दिल्ली में आंदोलन किया, क्योंकि योगी सरकार तो उन्हें उनका हक तो देती नहीं, हाँ लाठी डंडे उनको जरूर देती है, पुलिस से उन्हें जरूर पिटवाती है, उठवा के जरूर बाहर फेंकवाती है, हक नहीं देती है उनका। तो शिक्षा मित्रों की जो लड़ाई है बिल्कुल जायज लड़ाई है, उनका जो आंदोलन है बिल्कुल जायज आंदोलन है और उन्हें उनका हक मिलना ही चाहिए ताकि देश को न्याय मिल सके, लोगों को न्याय मिल सके और rojgar की जो जो समस्या है उस समस्या का समाधान हो सके। तो मैं Bhanu Pratap सिंह और हमारी राष्ट्रीय जनहित संघर्ष पार्टी शिक्षा मित्रों के इस आंदोलन में पूरी ईमानदारी से, पूरी ताकत से उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर उनके संघर्ष में शामिल है। जितने भी शिक्षा मित्र भाई इस आवाज को मेरी को सुन रहे हों, जिन तक भी इस चैनल के माध्यम से मेरी आवाज पहुंच रही है, मेरा उनसे निवेदन है कि वो मेरे से संपर्क कर सकते हैं। हमारी पार्टी राष्ट्रीय जनहित संघर्ष पार्टी उनके इस आंदोलन में, उनकी इस लड़ाई में कंधे से कंधा मिलाकर उनका साथ देगी। आपकी लड़ाई बिल्कुल जायज है, आपको आपका हक मिलना ही चाहिए और हम सब पूरी ईमानदारी से इस लड़ाई को लड़के अपना हक लेकर रहेंगे।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।